आपके 40 दिन प्लेन के लिए तयार हैं 40 दिन के अंदर हम पूरा स्लिव कंपलीट करने वाले हैं चलिए मिलते हैं फॉर्म भरिये फटा फट से और जुड़ जाते हैं मैनत करके 40 दिन में सारा पूरा समिस्टर 5 का स्लिवस खतम करते हैं हांजी स्टूडेंट कैसे हैं एक्जाम फॉर्म आ चुका है एक्जाम आपका दिसंबर में है औक्टूबर जा चुका है बचा नेमेंबर है ठीक है ना और सर सेकिंड फेज वाले बच्चों का तो सायद रिजल्ट भी अभी उसी के अक्टूर्डिंग है के सर हमारा कब अब मैं सिंपल सी बात कहना चाहूंगा एक्जाम फॉर्म आ गया एक्जाम फॉर्म तो अव्विस से भरना है सेकिंड फेज वाले जो बच्चे थे उनको भी वेटेड है आपके पास सरिफ और सरिफ काउंटिंग के देखे तो मैं मान के चलूं 40 डेज चालिस दिन है मैं आ परारी निरा आपको मैं इंटीमेट कर रहा हूं सर 40 दिन बचे हैं आपके एक्जाम के अंदर सो प्रिपरेशन रेडी कर दो तर आपके पास क्या क्या सब्जेक्ट है कॉमनली अगर देखा जाए तो एक हमारे पास आता है फनाइंशल मेनेजमेंट एक आज आता है सर हमारे पास एकनोमिक्स सर एक आज आता है हमारे पास एंटर्पनेर्शिप सर एक आज आता है हमारे पास मार्केटिंग मैंने वही subject यहां लिये हैं जो सबसे ज़्यादा popular है वो subject यहां consider नहीं कियें जो कि कम popular है जिसके study material अविलिबल नहीं है तीज दिन बचे हैं और आप semester 5 के बाद आप जाओगे semester number 6 में और जैसे ही आप पहुचोगे semester number 6 में इसके बाद आपको tension होगी सर किस बात की tension होगी जो बच्चे हैं जो students हैं उनको सबसे major tension अब तो graduation complete यानि graduation complete होने के बाद आपकी study complete मान लिया जाता है normally आम तोर पे आपको नौकरी के लिए जाना है और graduation करने के बाद आप नौकरी पे जाते हो nothing आपके लिए कोई job available नहीं है at least आपके पास कोई skill एक और साथ में ना हो तो skill के लिए आप क्या कर सकते हो sir MBA करोगे skill के लिए sir आप B.A.D. कर लेते हो जिसको लड़कियों के लिए जादा तर best रहता है skill के लिए आप sir क्या कर लेते हो आगे चलके MBA कर लिए B.A.D. कर लिए कोई बच्चा C.A.D. में चला जाता है कोई बच्चा C.S. में चला जाता है कोई बच्चा C.A.D. में चला जाता है after graduation भी काफे सारे choose कर लेते हैं इस तरीके से तो sir मैं बोलना चाहूंगा और हर जगह पे maximum point में कुछ बच्चे M.C.A.D. में भी ले लेंगे जो अपना आगे career education में बनाना चाहते maximum point पे आपकी requirement है sir 50 परतीशत minimum सर मैंने जैसे 50 परतीशत बोला ना आप लोग समझते हो कि sir हमारे तो वैसे 70 बन रहे है क्या दिक्कत है तो sir आपके 70 नहीं बन रहे है 70 बहुत लोगों के बन रहे है तो आपको ज़्यादा percentage score करना पड़ेगा इन सभी में easily admission लेने के लिए MBA में admission SOL से लोगे percentage चाहिए cut off निकलेगी BAD के अंदर DU से लोगे तो definitely entrance होगा cut off निकलने वाला है CS CS के अंदर आपको direct admission तभी मिलेगा जब आपका percentage 70% प्लस हो तभी आपको direct foundation छोड़के सीधा enter या executive के अंदर चले जाओगे आप तो sir exam form की बात करें तो आ चुका है financial management बहुत simple subject है sir financial management पूरा practical subject है यह economics आपका compulsory है और यह आपका दोनो theoretical है तो मैं एक planning बता देता हूँ किस तरीके से 30 दिन 40 दिन के हिसाब से sir आपको daily basis पे daily basis पे दिखे जो job करते हैं कुछ night में कर रहे हैं कुछ डे में कर रहे हैं कुछ और activity कर रहे हैं 40 दिन आपको डेड़ घंटे से दो घंटे निकालने पड़ेंगे study को तब जाके exam में दोगे आप ध्यान रखो के वही हालात ना हो जाए जो की पहले हुआ था मैं हर बार बच्चों को बोलता जा रहा हूँ तो sir financial management आप 40 दिन के अंदर बहुत easily खतम कर सकते हो मैं guarantee लेता हूँ कि 40 दिन के अंदर आप connect रहे हैं 40 दिन के अंदर जो बच्चे YouTube पढ़ रहे हैं comment में डालिए आपको उसका answer मैं दूँगा जितना maximum होगा 40 दिन के अंदर आपका FM खतम करके मैं revise भी करा दूँगा आपका ठीक है ना live classes भी होंगी और recorded वीडियो जैसे भी है live और recorded मैं revise भी करा दूँगा खतम करके 40 दिन में बड़े अच्छे से एक्जाम के अंदर कोई भी ऐसा question नहीं बचेगा जो आपको नहीं आता होगा financial management में चाहे बच्चा become program का हो चाहे बच्चा become honors का हो मैं यह दोनों के लिए बात कर रहा हूँ basically यह subject जो मैंने लिखा है become program के honors में तो sir FM compulsory है ही है यह subject मैंने program के लिखा है economics जिन बच्चों की 12 तक economics ठीक था अच्छी बात है वो self करके पढ़ सकते हैं जिन बच्चों का 12 वाला economics सारा भूल चुके हैं demand supply जिसके अंदर हमने पढ़ा था जिसके अंदर cost पढ़ा था indifference curve पढ़ा था जो पढ़ा हुआ था भूल चुके हैं तो messages करूँ है sir आप सबसे पहले तो 10 year लीजिए 5-7 दिन पढ़ने की courses करिए नई समझ में आजता है तो go for आप tuition ले सकते हैं जिसकी classes यहाँ पे भी available है और ये भी आपका easily 30 दिन में खातम हो सकता है सारा सले बस मजे की बात आपने paper Hindi में भरा हो या paper आपने English में भरा हो freely आप किसी में भी paper write कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि इसमें भरेंगे तो maybe जिसने paper English में भरा हो FM तो English में दे देगा और आपका economics आप video lecture देखोगे सुनोगे सुनते सुनते आपको सारी चीजे पता होगा आप लिख के भी आ सकते हैं अपने आप जिन बच्चों को English में लिखने में problem आती है उनके लिए जिन बच्चों को English में लिखने में ठीक है वो English में लिख सकते हैं सर वीडियो lecture के थूँ आप easily आप demo वगेरा सब चीज़ आपने देख रखा है तो सभी को पता है इसके लिए सर टैनियर लीजिए बुक मैंने हाला कि एक वीडियो में बताया है और इसके लिए भी सर आप टैनियर लीजिए इसके लिए कोई कोचिंग नहीं मिलेगा तो financial management micro economics सर 40 दिन के अंदर cover कराया जाएगा कैसे कराया जाएगा वो सारा strategy, सारा planning मैंने बता दिया है जो बच्चे existence में पढ़ रहे है मेरे से उन सभी के उपर काम किया जा रहा है कि कैसे कराया जाएगा daily basis पे बस आप से तेड़ गंटा मांगेंगे डेड़ घंटे में दो सब्जेक्ट की जिम्मेदारी हमारी है सर दो सब्जेक्ट हमारे बस मेरे हिसाब से चलना है वीडियो देखना है, homework करना है, that's it और कुछ नहीं करना, paper में मज़ा आ जाएगा paper का एक point भी नहीं छूटने वाला साथ के साथ इसके लिए भी guidance डाल देंगे के सर इसके लिए ये chapter करो, कुछ importance point इसके अंदर ये है, ये ये चीजे करना है तो hopefully आपको समझ में आया होगा अब कुछ बच्चे जो YouTube पे देख रहे हैं सर, YouTube पे मैं सारी वीडियो डाल रहा हूँ ऐसा नहीं के नहीं डाल रहा है, जैसे जैसे मुझे time मिल रहा है, डलता जा रहा है paid courses में भी कुछ बच्चे हैं, paid courses में भी बच्चे जाते हैं, उसके अंदर live classes जाते हैं अब paid और YouTube में फिर मेरे से बच्चे पूछते हैं, सर क्या फरक है paid और YouTube में, तो मैं उसके लिए सिर्फ एक equation बना के दिखाना चाहता हूँ equation ये है paid course जो है is equal to तो सर आप समझदार हैं, जितना मैं YouTube पे पढ़ाऊंगा, जो बच्चे मेरे से YouTube पे बहुत भरूसे के साथ जुड़े हैं वो YouTube पे हैं, और paid में वही मैं पढ़ाऊंगा, कोई फरक नहीं है पहले मैं ये चीजे clear कर दूँ आपको कहीं बच्चा सोचे paid है तो paid के पीछे भाग जाते हैं और YouTube पे क्या है अब क्यूं paid और क्यूं YouTube में क्या difference है, major live classes और doubt session paid में आपके, क्योंकि YouTube पे कहां से लूँगा doubt class sir, live class में आप ना बोल सकते हो, ना कुछ कर सकते हो, कहां से ले सकते हैं तो paid courses में जो है आपका जो paid courses है इसके अंदर आपका live classes भी है live classes के साथ doubt session भी है pdf notes भी है proper guidance के लिए especially अलग से team पूरी assign की गई है थोड़ा सा मैंने किसी को आप लोगों के इतने सारे जैसे की viewers है बहुत सारे doubts हो रते हैं मैं परिशान हो गया तो मैंने किसी को एक बहुत ही sincerely बोला के भी है बच्चों की query आएंगी बस आप मेरा इतना काम कर देना उनका phone pick कर लेना मैं class में होता हूँ आपने doubt उनसे पूछते रहते हैं और वो मेरे पास आता रहता है उसको हम solve करते रहते हैं बस एक features हैं यानि सर paid courses में doubt की tension नहीं paid courses में live classes में doubt पूछते हैं बस बाकी content same रहता है दोनों जगह पे कोई बच्चा मुझसे ये ना पूछे के सर दोनों में क्या फरक है जो बच्चे YouTube पे पढ़ रहे हैं सर मन लगा के पढ़िए कोई दिक्कत नहीं है बस एक distraction आता है एड चलता है उसके उपर और उसके अंदर मैं भी कुछ नहीं कर सकता YouTube की policy है आप चाहे monetize करो चाहे नहीं करो अब क्या कर सकते हैं application के अंदर आपको काफे सारे features record करके देख सकते हैं video high quality में video आप देख सकते हैं forwarding करके भी देख सकते हैं unlimited time तक view कर सकते हैं आप तो सारे features इसके अंदर डाले हुए है मैंने application के अंदर अब sir बात आ जाती है कुछ बच्चों के मन में होता है कि paid courses sir महंगा होगा आप तो पढ़ा रहे हैं paid courses महंगा होगा sir मेरा experience है देखो जो FM का tenure है FM का tenure है sir ये tenure शिवदास का है जो कि मैंने लिखा है तो मैं अपनी चीजों का promotion क्या करूँगा मैं तो बता रहा हूँ कि मैंने लिखा है भई शिवदास का tenure है मैंने लिखा हुआ है honors का भी लिखा है program का भी लिखा है सारे content मैंने manage किया है सारे solution मैंने अपने accordingly डाला है आपके nearby shop पे मिल जाएगा आप जाइए tenure लीजिए nearby shop पे नहीं मिलता ओर तो एक number मैंने पिछली वीडियो में डाला था हाला कि मैं इस वीडियो में भी डाल देता हूँ वो number इस number पे connect करके किसी subject के Hindi मैं लेना चाहे English मैं लेना चाहे English मैं मिल जाएगा मैं number डाल देता हूँ link description में भी डाल दूँँँगा और यहां लिख भी देता हूँ कहां गए सर ग्रीश जी का नंबर है 70 7011 111 47630 सर यह नंबर है Mr. Grease जी है Mr. Grease इन से contact करिएगा इंस्ट्यूट का नाम ले लिजिएगा सर उन्होंने नंबर प्रवाइड किया था यह available है वो सही तरीके से आपको guide कर देंगे hopefully समझ में आएगो अभी भी एक question मैंने रख दिया है mind के अंदर सर FM का cost क्या रहेगा again मैं कहा दू सर FM के जो बच्चे जुडने चाहते हैं 40 दिन के plan के साथ जुडेंगे हम 40 दिन के अंदर पूरा day to day daily आपको एक schedule दिया जाएगा भी है आज ये class खतम करो इसके साथ करो तो जो बच्चे YouTube पे हैं YouTube से ही बच्चे जो पढ़ रहे होंगे other बच्चों के fees कुछ भी है उससे क्या लेना देना offline में fees क्या लेना देना हम तो आपकी बात कर रहे है सर हम देख रहे हैं हमारी बात करो तो 599 में पूरा course कराया जाएगा कोई extra charges नहीं है हाँ 57 रुपे internet charges लगता है 57 या 10 भी हो सकता है तो नराज नहीं होना है 599 में पूरा course कराया जाएगा सर eco का क्या होगा सर eco भी आपको same price पे 599 में पूरा करा दिया जाएगा 599 या इसमें जादा से जादा हो सकता है management से बात कर लेता हूँ कि सर eco वाले सर कुछ दया करो student के उपर कुछ और discount कर दो तो वो मिल जाएगा कहां पे सर link में सारे description है link के अंदर सारी चीज़े आपको description में सारे description मैं क्या बोल रहा हूँ description में सारा link है description में सारी बाते मैंने लिखी हुई है वहाँ से जा सकते है contact नमर एक दे दूँँगा आप contact करें आपको सारी चीज़े समझा दे जाएगी तो hopefully आपके तो मिलते हैं next video के अंदर फिर नए एक planning के साथ thank you so much good night, take care, good morning, good afternoon जब भी आप इस वीडियो को देखेंगे